कुछ समय पहले मैं भी आप लोगों ने काफी सारे वीडियोस देखे होंगे जिसमें कि वो सीबीएसई के मॉडरेशन पॉलिसी वाले जो उनके डॉक्यूमेंट है कि, कि कब मॉडरेशन पॉलिसी लगता है आपके बोर्ड रिजल्ट पे, वो आपको दिखा रहे होंगे। और मेरे को पता है कि आप लोगों में से काफी लोग उसको लेके बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में हो गए होंगे। हालांकि आपको पता है कि मैंने एक प्रण लिया है कि हर दिन चार बजे इस चैनल पे आपको एक वीडियो मिल रही होगी फॉर फोर डेज, ठीक है। चार बजे चार दिन तक आपको वीडियो मिल रही होगी जिसमें कि मैं बोर्ड रिजल्ट से रिलेटेड सारे कंफ्यूजन आपके क्लियर कर रहा हूंगा। कल ही हमने यार बोर्ड रिजल्ट कब आएगा उसकी प्रॉपर कंफर्मेशन के साथ और प्रॉपर प्रूफ्स के साथ हमने वो वीडियो बनाई है, जिसको कि आप चेकआउट कर सकते हो हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाके। आज मैं बात करने वाला हूं अबाउट मॉडरेशन पॉलिसी की मॉडरेशन पॉलिसी क्या एक्चुअली में लगती है या नहीं लगती है। सबसे पहली बात है, मॉडरेशन पॉलिसी में जाने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि मॉडरेशन होता क्या है। मॉडरेशन एक ऐसा, अगर इसको एक लेमैन टर्म में समझोगे तो ऐसा एक टर्म होता है मॉडरेशन जिसमें कि इन केस अगर कुछ चीजें गड़बड़ हो जाती है जिसमें कि बच्चे की गलती नहीं है, वहां पर क्या होता है, इस मॉडरेशन पॉलिसी का यूज किया जाता है। सबसे पहली बात है क्वेश्चन ना आंसर करना, कॉपी को अच्छे से ना भर के आना, अटेम्प्ट ना करना, this is a children's fault, ठीक है। वो पढ़ा नहीं पढ़ा वो अलग बात है, लेकिन वो एक चिल्ड्रंस फॉल्ट होती है और उसमें एग्जामिनर या फिर जो क्वेश्चन पेपर सेट करने वाले हैं या फिर सीबीएसई अथॉरिटीज का फॉल्ट नहीं होता है, ठीक है। मॉडरेशन पॉलिसी क्या होता है मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा with proof and with everything. मुझे पता है कि आप लोगों को काफी सारे टीचर्स ने मॉडरेशन पॉलिसी को लेकर काफी सारे वीडियोस अभी तक दी होगी, जिसको कि आप देख के शायद थोड़े कंफ्यूज हो गए होंगे और काफी लोगों को यह नेगेटिव और फॉल्स होप दिया जा रहा है कि कोई भी फेल नहीं होगा, ठीक है। सबसे पहले मैं ये बात बता दूं, अगर तुमने अपनी कॉपी को बिल्कुल भी अटेम्प्ट नहीं किया, खाली छोड़ दिया है, या फिर तुमने इतना ही अटेम्प्ट किया है जिससे कि तुम्हारे पासिंग मार्क्स से कम ही बनेगा, उससे आज तुमने अटेम्प्ट ही नहीं किया है। लेट सपोज कि तुमने अटेम्प्ट किया है मात्र 24 नंबर का, ठीक है, और 24 नंबर में भी तुमने सारा सही अटेम्प्ट नहीं किया, उसमें दो तीन सही किया है, बाकी सब में ऐसे ही रैंडमली लिख दिया है, लेकिन बस 24 नंबर का किया है, तो there is a big chance that you might fail. मैं तुमको एक फॉल्स होप नहीं देना चाहता, क्योंकि वो लोग सीबीएसई का बम्पर धमाका, सीबीएसई ने किया ये, सीबीएसई ने बच्चों को किया पास, सीबीएसई सब बच्चों को करेगी पास, फ्री के नंबर, ये सब वाली चीजें थंबनेल में हम लोग नहीं लगाते और इसलिए नहीं लगाते क्योंकि हमारा काम है आपको सामने रियलिटी रखना। और ये जो गारंटी है ये हम लोग अगले चार दिन बिल्कुल आपको सारी रियलिटी और इन सभी CBSE update चैनल का जो झूठी खबरें फैलाते हैं उनका पर्दाफाश करने के लिए आए हैं। आज मैं आपको बता देता हूं about the moderation policy. But यार वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग वही पर्टिकुलर करियर इंजीनियरिंग और मेडिकल वाली से आगे निकल के कुछ ऐसा करना चाहते हो जिसमें कि आप बहुत ज्यादा अर्न भी कर पाओ और अल्टीमेटली आपका इस सोसाइटी में बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट हो, आप आगे जाके जज भी बन सकते हो, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि देयर इज अ कंपटीशन जिसको कहते हैं CLAT, जो कि लॉ के लिए होता है और इसमें कंपटीशन अभी काफी कम है और इसको आप इजीली क्रैक भी कर सकते हो क्योंकि इसका जो सिलेबस है वो बहुत ही बेसिक सा होता है, जो कि आप चेक कर सकते हो।
आपको मैं बता दूं कि लॉ एज अ करियर में काफी ऐसे लोग हैं जो एक एक दिन का, एक एक हियरिंग का 25-25 लाख रुपए फीस चार्ज करते हो और आप भी उनमें से एक हो सकते हो। अगर आप लॉ एज अ करियर देखते हो या आप लॉ में एक करियर बनाना चाहते हो तो राइट नाउ मैं आपको बता दूं कि पीडीएन 10 कोड यूज करके आपको 35% ऑफ मिल रहा है ऑन Unacademy CLAT सब्सक्रिप्शन। अगर आप अनअकैडमी में लॉ एग्जाम सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको 35% तक ऑफ मिल रहा है। और इसके साथ में बता दूं कि आप लोगों के CLAT 2024 के लिए किक स्टार्टर बैच लॉन्च हो चुका है। आपको मैं बता दूं ये स्पेशल क्लास का एक मेगा वीक है और इसके अलावा CLAT और अदर जितने भी एलएलबी एग्जाम है उसके ढेर सारे फ्री मॉक्स आपके लिए ऑलरेडी अवेलेबल है ऑन द प्लेटफॉर्म। और आपको बता दूं कि आपके लिए CLAT 2025 के लिए एस लीगल बैच अप्रैल 6 से स्टार्ट हो चुका है आपके लिए। उसके अलावा द वॉरियर्स बैच CLAT 2024 के लिए अप्रैल 13 से स्टार्ट हो चुका है with our top most educators. And इसके अलावा बता दूं कि आप लोगों को कि CLAT के अलावा भी काफी सारे ऐसे एग्जाम होते हैं जो आप दे सकते हो, जिसमें से कि एक स्लैट होता है। और स्लैट की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आप लोगों में से कोई भी बच्चा स्लैट देने वाला है तो आपको मैं बता दूं कि इसकी पूरी की पूरी मॉक टेस्ट की सीरीज आपको मिलने वाली है, जिसमें कि आपको बिल्कुल फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे। वो मिल रहा है आपको जस्ट 665 रुपीज पे। और इन सारे बैचेस और सारे ऑफर्स पे 35% का ऑफ अभी एप्लीकेबल है यूजिंग द कोड PDN10। इसको ऑफर को बिल्कुल भी मत छोड़ना, इससे बेटर ऑफर कुछ नहीं हो सकता। और CLAT का ना एक बार मॉक टेस्ट दे के देखो, तुमको रियलाइज हो जाएगा कि you are made for this career, you are made for law. ठीक है, एक बार जरूर ट्राई करना। और चलते हैं वीडियो में आगे। ये जो है ये CBSE का आर्टिकल है। इन केस अगर किसी को भी कंफ्यूजन है कि ये CBSE का आर्टिकल कैसे है तो मैं आपको इसका फुल पेज भी दिखा देता हूं, जहां से मैंने इसको क्रॉप आउट किया है। आप देख सकते हो कि ये जो है cbse.gov.in पे ही ये डाला हुआ है moderation.html करके, यानी ये मॉडरेशन पॉलिसी का जो ये आर्टिकल है ये CBSE के वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। आप ये वाला यूआरएल डाल देना cbse.gov.in cbse new और उसके बाद moderation.html, ये आप अगर डाल दोगे यार, या फिर आप नॉर्मली सर्च करोगे CBSE boards result 2023 मॉडरेशन, तो आप CBSE के वेबसाइट के इस पेज पे आ जाओगे जहां से मैंने इसको अच्छे से क्रॉप आउट किया है। अब मैं आपको समझाता हूं कि एक्चुअल में जो CBSE की मॉडरेशन पॉलिसी है वो क्या कहती है। सबसे पहले यहां देखो, कंपन्स जो पहला पॉइंट है, इसका पहला क्लॉज है कि compensate the candidates for the difficult experience in solving the question in specified time to the misinterpretation और एम्बिग्यूटी ऑफ क्वेश्चंस एंड एरर्स। यहां पर सबसे पहली बात है कि ये कंपनसेशन होता है, ये एक जो मार्क्स होता है एज अ बोनस ऐड होता है, एज अ कंपनसेशन ऐड होता है। और वो क्यों होता है? इन द केस, पहला केस क्या हो सकता है, जब जो क्वेश्चन है सॉल्विंग क्वेश्चन, जब आप क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो वो स्पेसिफाइड टाइम में नहीं हो पाता है बिकॉज ऑफ, क्योंकि क्वेश्चन में कुछ एरर है या क्वेश्चन काफी ज्यादा डिफिकल्ट है जो कि आपके लेवल की नहीं थी। लेट सपोज कि अगर मैं मैग्नेटिज्म भी पढ़ रहा हूं तो मैग्नेटिज्म टेंथ का अलग लेवल था, ट्वेल्थ का अलग लेवल था और शायद इंजीनियरिंग में अलग लेवल का पढ़ना होगा। तो मान लो अगर बहुत ज्यादा लेवल का आ गया जो कि तुम्हारे सिलेबस में नहीं था उतना पढ़ना, इन दैट केस आपको कंपनसेशन दिया जाता है फॉर दैट क्वेश्चन ओनली, जितने भी क्वेश्चन, जितना भी मार्क्स उस क्वेश्चन का था, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरा पॉइंट है compensate the vagaries and to bring uniformity in the evaluation process. इसको आप थोड़ा सा अच्छे से डिक्शनरी के वर्ड में भी एक्सप्लेन कर सकते हो, बट इन सिंपल वर्ड में बताता हूं। इवैल्यूएशन प्रोसेस में किसी भी तरीके गड़बड़ होती है या इवैल्यूएशन प्रोसेस करने के समय बच्चे के किसी भी तरीके से पर्टिकुलर मार्क्स बनने चाहिए लेकिन नहीं बन पा रहे हैं, उसको उसके अटेम्प्टेड क्वेश्चन पे मार्क्स नहीं मिले हैं, उसको स्टेप मार्किंग नहीं मिली है, आंसर देख के सीधा गलत कर दिया गया है, ऐसी कुछ भी केसेस होती है वहां पर आप लोगों को ये लगता है, वहां पर आपको मॉडरेशन पॉलिसी लगती है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में भी अगर आप पूरा एक पेज भर के आते हो, भले ही उस क्वेश्चन का आपको कुछ नहीं आता हो लेकिन आप रिलेटेबल चीजें लिखते हो, you deserve a marks for that also. चाहे तुमने उसमें उससे रिलेटेबल कुछ भी लिखा हो, तुम उसमें मार्क्स डिजर्व करते हो फॉर अटेम्प्टिंग और वो मिलती है, ठीक है। थर्ड मैं पॉइंट आपको बता देता हूं, bring, bring parity on account of the element of subjectivity involved in the evaluation process. ये मिलता ही जुलता पॉइंट है, इसको ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल उसी तरीके का है, तो आप समझ ही गए होंगे। सेकंड पॉइंट से आप इसको रिलेट कर सकते हो। फोर्थ पॉइंट है level of the mean achievements in the set wise performance of the candidates attributable to the difference in the difficulty level of a different set of question paper in the multiple set scheme. Multiple set scheme क्या होता है आप लोगों को पता होगा। जैसे कि आप लोग बोर्ड का एग्जाम साइंस का देने गए होगे तो साइंस में भी set A, set B, set C ऐसे आता है ना, तो डिफरेंट डिफरेंट सेट में अगर जो डिफिकल्टी लेवल है वो ज्यादा और कम हो जाती है, समझे, ये याद रखो। मान लो सेट ए बहुत आसान था, सेट बी टफ हो गया और सेट सी भी आसान था, ठीक है। In that case set B वाले बच्चों के साथ मॉडरेशन पॉलिसी लगेगी अगर उनको एक टफर सेट मिला है जो कि कंपैरेटिवली दोनों सेट के अकॉर्डिंग टफ है। यहां पर देखो level of the mean achievement दिख रहा है ना, in set wise performance of the candidate if the difficulty level of the different set of question paper in the multiple set schemes. समझ में आ गया? अगर आपकी सेट, सेट जो है वो डिफिकल्टी लेवल की थी, ज्यादा थी दूसरे बाकी सेट से, तो आपको वहां पर मॉडरेशन पॉलिसी का लाभ मिलता है। और इसमें पांचवा पॉइंट है कि maintain near parity of pass percentage of the candidates in the current year vice vice preceding year subject wise and overall. Near parity of pass percentage. एक और चीज मैं बता देता हूं इस पॉइंट से हटके, और इस पॉइंट से काफी रिलेटेबल है ये चीज, और वो यही है, मैंने ये चीज पहले भी आपको कंफर्म करी थी, इन द केस कि आप लोग पास कर सकते हो तीन चार नंबर से या पांच नंबर से, आपको वहां पर थोड़ी मोड़ी ग्रेस मार्क्स ऐड करके थोड़ी मोड़ी मॉडरेशन देके आपको वहां पर पास कराया जाता है to maintain your pass percentage, ठीक है। ये पॉइंट भी काइंड ऑफ वही कर रही है कि कभी मतलब तुम नजदीक हो पास करने के बट तुम नहीं कर पा रहे हो, in that case also moderation लगती है। बट इन द केस कि तुमको चौबीस मार्क्स लाने, तुम दो मार्क्स ला रहे हो, तो तुमको वहां पर मॉडरेशन नहीं लगती है। तो ऐसे जितने भी क्लेम्स आपको CBSE update चैनल कर रहे हैं सारे के सारे फेक है। अभी आपके सामने मैंने मॉडरेशन पॉलिसी की पूरा कच्चा चिट्ठा खोल दिया। बोर्ड रिजल्ट कैसे आएंगे वो मैंने ऑलरेडी बता दिया है पिछले वीडियो में कि बोर्ड रिजल्ट कब आएंगे, सॉरी, वो आप जरूर चेकआउट कर लेना चैनल के वीडियो सेक्शन में जाके। और मैं मिलते रहूंगा आपसे डेली चार बजे इन्हीं वीडियोस के साथ और अलग-अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। बाय बाय, टेक केयर, पीस, जय हिंद, वंदे मातरम।